थांक्यू स्पीकर सर्फ आपने मुझे आज बोलने का रौका दिया सर आज अमरत काल की बात हो रही है, स्वन काल की बात हो रही है, सुनेहरे काल की बात हो रही है लेकिन सर यह सारे काल, कालपने काल हैं, इसकी वास्तविक्ता कुछ और है विक्सित भारत के चार मजबूत स्थम्ब की बाद जहाएं सरकार कर रही है यूवा, नारी, किसान और गरी यूवा सर आज देश का यूवा लगभग पितालिश प्रतिशत बेरोजगार है सर, अगनीवीर जैसी योजनाय लाकर इस सरकार ने गाउं की अर्थविवस्ता को भी असर डालने का काम किया है सर, हम सभी जानते हैं कि गाउं से जादातर लोग फौज में जाते हैं और गाउं की अर्थविवस्ता संभली रहती है सर लेकिन आज का नौजवान और युवा इस मुकाम पे पहुँच गया है कि उसको कोई भी नौकरी को लेकर वो अपने आपको सुरक्षत नहीं महसूस कर रहा है सर बहुत ही निराश है सर सर सरकारी नौकरियां यह सरकार नहीं दे पारी है सर समविदा पे नौकरी पहले मिलती थी युवाओं को सर लेकिन अब यह नौकरियां ठेके पे दी जा रही है सर मात्र आठ हजार रुपे प्रतिमा की नौकरी हमारा युवा करने को आज मजबूर है सर हमने देखा किस तरह इसराइल जाने के लिए इस देश का युवा मजबूर है लंबी लंबी लाइने लग रही है जिसे की देश का युवा अपने घर कुछ आमदनी लेके आए इसराइल जाके जहां पे सर युद चल रहा है सर लगातार MSMEs जो एक रोजगार देने में सक्षम होती हैं सर इंटर्प्राइसेज सर लगातार इसमें भी गिरावट आ रही है सर सर दो साल में पिछले दो साल में लगभग 14,000 ऐसे उद्योग पती सर भारत छोड़के चले गए हैं जो सक्षम थे सर यहां पर इंडस्ट्री लगाने में यहां के युवाओं को रोजगार देने में सर लगभग 14,000 ऐसे लोग टाक्स टेरिरिस्म के तहित भारत छोड़के चले गए हैं सर महलाओं की बात करी जाए सर लगातार महलाओं की स्थिती उत्तर परदेश हो या पूरा भारत हो सर लगातार महलाओं के साथ अपराद बढ़ रहे हैं और इसका संग्यान सरकार ना देश की ले रही है ना परदेश की ले रही है सर जहां इस सरकार सक्षम आगनवाडिया पोशन की बात कर रही है वही सहयोक्त राक्ष्ट की रिपोर्ट आई है जहां भारत में पोश्टेख खाना खाने को नहीं मिल रहा है सर 54% भारतियों की बहुत पहुँच से ये पोश्टेख खाना बाहर है सर इसी के साथ सर वेस्टिंग का मामला हो सर चोटे चोटे शिशुओं में वेस्टिंग और संस्टिंग के मामले होते हैं सब भारत इन मामलों में भी उच्छतम है सिर्थ बेल फोर में यस तो गिमी टू मिनट सर्थ मेरा भी आप टाइब टाइब एट स्वाई सरिष जहां नारी वंदन विधेग बिल लेकर आई है और हम सभी ने इसका पूरा समर्थन किया था लेकिन यह सर्कार अती पिच्डी और पिच्डी महलाओं को और संक्यक महलाओं को सर्थ संक्यक महलाओं में केवल मुसल्मान महला ही नहीं आती है हमारी Christian महिलाएं भी आती है, हमारे Sikh महिलाएं भी आती है, इन सभी को उनका हग सम्मान और अधिकार देने में सर्य सरकार असमर्थ रही है, सर्जा किसान की बात करी जाए सर्व, MSP का जो वादा किया था, इस सरकार द्वारा, वो पूरा नहीं किया गया है, वहीं सर्डीएप मेडम हमारे पास समय काम है, सर्व, प्लीज गिव में पाइप जिए जाए जहां इस सरकार द्वारा कोई भी सबसीजी नहीं दी जा रही है, हमारे किसान भाईयों को, सर्व, जहां फसल बीमा योजना के तहत, लगवक छे करोड नबवे लाग किसानों ने पंजी करंड तो किया है, लेकिन केवल साथ लाख असी हजार किसानों को इसका फाइदा मिला है, सर्व, जहां गरीब की बात की जाए आद, सर् महंगाई दर क्या है? सब्सक्राइब की बाद हो चाहे दूद की बात हो चाहे सिलिंडर की बात हो चाहे पेट्रोल की बात हो लगातार महंगाई बढ़ रही है और सरकार इस सब को लेके कुछ नहीं कर पा रही है असमर्थ है मुझे लगता है सरकार सब अगर सरकार कहती है अपने आखड़ों में कि 25 करोड जो हमारे भारती है वो मल्टी डायमेशनल पॉवर्टी से भार आए हैं एक तरफ और वहीं 80 करोड लोगों को सरकार अन दे रही है तो सब अपने आप में ही सभी बहुती विवाद स अजब उनुरामाजनल घ्णामरे चांस से इसी के साथ साथ शर। मैं कहना चाहूंगी यह सरकार आयाएटी की बात कर रही है मैडरम के सब डारेवीर लेकिन अन उस उन वहाँ प्रॉटी है वहाँ पे स्हुर आ के साथ में अइस ड़र ने करना चाहोंगी कि जिस अम्रत्काल और स्व голос ≠ifornिक बात-डेंअ कर रही है यह बहुत iyi काल्पने बाते है बहुत पर भाते भाते बाते हैं धन्यषब withdraw वो लॉच्च हो रहा है अधनी सभापती जी आप पिछली बार भी इतनी साथी से रहो तो कितना बजाया था आधनी राश्पती जी आधनी सभापती जी बदाई हो बदाई हो बस फको बदाई हो आधनी सभापती जी अधिरा सोभा गे रहा कि मुझे लंबे समय तक एक राज्य के मुख्मंति के नाते देश्कियों और जंता के सेवा करने का आउसर मिला कि अधिर इसलिए मैं रीजिनल एस्पिरेशन को बहुत बली बाते समाजता है कि उस प्रोसेस से निकला हूँ कि जैसे हमारे यहां दिखविजे जी उनको फली बाते समझ आता है भी एक राज्य के लिए क्या होता है हम लोग उसी दुनिया से निकल करके आए हैं तो हमें अनुभव है पता है स्रद्राव जी को है तो ऐसे कुछ लोग है यहां जिनको इस सारी चीजों का पता है कि पूरी शक्ति गुजरात को क्या कुछ न करने में लगी हुई थी अब कल्पना नहीं कर सकते हैं लेकिन मैं आसु नहीं बहाता है मैं रोना रोकर रोने की मिरी आदत देजी लेकिन तब भी उतने संकटों के बावजुद भी उतने जुन्म के बाद भी हर प्रकार की मुसीबतों को जेलते हुए भी मेरी तो मुसीबत ऐसी थी कि हां किसी मिनिस्टर से मुझे अपटमेंट नहीं मिलती थी वो कहते थे आप जानते हो मेरी तो दोस्ती है मैं फोन पर बात कर लूंगा लेकिन कहीं मेरी हां एक बार बहुत प्राकृतिक आप दाई है मैंने उस समय प्रधान मंत्री ची के बड़ा रिक्वेस्ट किया का आप आई है एक बार जड़ा देख लीजिए उनका कारकम बना फिर साब एक एडवाईजिर कमिटी बनी थे नहीं वहां से हुकम आया तो कोई हेलिकोप्टर से हवाई निरिक्षण करें वो तो मैं समझ सकता हूं साब वो कारकम बदल करके साउत में किस राजी में गए तो मुझे आद नहीं रहा और बोले हम हम हवाई यहां से उपर से देख लेंगे हम गुजरात में नहीं आएंगे मैं सूरत पहुंचा हुआ वो आने वाले थे मैं जानता हूं आखिर में क्या हुआ होगा तो आप कल्पना कर सकते हैं साब प्राकुतिक आपना में भी मैंने ऐसी मुसीबतों को जेला है लेकिन उसके बावजुद्धी उस समय भी मेरा मंतर था आज भी मेरा मंतर है कि देश के विकास के लिए राज्य कि नहीं पर चलना चलिए हम राज्यों का विकास से ही रास्थ्र का विकास कर पाएंगे इस पे कोई कोई भी विवाद नहीं हो सकता है कोई भी वाद नहीं हो जेगे और मैं आपको विश्वात देता हूँ सभापती जी राज जगेर एक कदम चलता है तो दो कदम चलने की ताकट देने के लिए को प्रेटिव फेडरलिजम क्या होता है और मैंने तो हमेशा कहा कॉंपीटिटिव कॉपरेटिव फेडरलिसम हमारे राज्यों के बीच में तंदुर सपर्दा हो ताकि हम तेजी से देश में आगे बढ़े एक सकारारेक्प्रे सोछक के साथ हमको चलने की जबरूत है और मैं यह राज में था तब भी इसी विचारों को ले करके काम करता था इसलिए चुप चाप सहता भी था फादर निये सभावती जी